जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हेलो फ्रेंड्स, मैं शिवांगी अपने यूट्यूब चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको श्रीमद् भागवत गीता के सत्रहवें अध्याय का mahatmany पढ़कर सुनाने जा रही हूँ। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले गणेश जी का स्मरण कर लेते हैं। ओम गं गणपतये नमः। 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 श्रीमद् भागवत गीता के सत्रहवें अध्याय का mahatmany। Shri Mahadev जी कहते हैं, पार्वती, सोलहवें अध्याय का mahatmany बतलाया गया। अब सत्रहवें अध्याय की अनंत महिमा श्रवण करो। राजा खटक बाहु के पुत्र का दुशासन नामक एक नौकर था। वह बड़ी खोटी बुद्धि का मनुष्य था। एक बार मांडलिक राजकुमारों के साथ बहुत धन बाजी लगाकर हाथी पर चढ़ा और कुछ ही कदम आगे जाने पर लोगों के मना करने पर भी वह मूढ़ हाथी के प्रति जोर जोर से कठोर शब्द करने लगा। उसकी आवाज़ सुनकर हाथी क्रोध से अंधा हो गया और दुशासन के पैर फिसल जाने के कारण पृथ्वी पर गिर पड़ा। दुशासन को गिरकर कुछ कुछ उच्छ्वास लेते देख काल के समान निरंकुश हाथी ने क्रोध में भरकर उसे ऊपर फेंक दिया। ऊपर से गिरते ही उसके प्राण निकल गए। इस प्रकार कालवश मृत्यु को प्राप्त होने के बाद उसे हाथी की योनि मिली और सिंगल द्वीप के महाराज के यहाँ उसने अपना बहुत समय व्यतीत किया। सिंगल द्वीप के राजा की महाराज खटक बाहु से बड़ी मैत्री थी, अतः उन्होंने जल के मार्ग से उस हाथी को मित्र की प्रसन्नता के लिए भेज दिया। एक दिन राजा ने श्लोक की समस्या पूर्ति से संतुष्ट होकर किसी कवि को पुरस्कार रूप में वह हाथी दे दिया और उन्होंने सौ स्वर्ण मुद्राएं लेकर उसे मालवर नरेश के हाथ भेज दिया। कुछ काल व्यतीत हो जाने पर वह हाथी यत्न पूर्वक पालित होने पर भी असाध्य ज्वर से ग्रस्त होकर मरणासन्न हो गया। हाथीवानों ने जब उसे ऐसी शोचनीय अवस्था में देखा तो राजा के पास जाकर हाथी के हित के लिए शीघ्र ही सारा हाल कह सुनाया। महाराज, आपका हाथी अस्वस्थ जान पड़ता है, उसका खाना पीना और सोना सब छूट गया है। हमारी समझ नहीं आता कि इसका कारण क्या है। हाथीवानों का बताया हुआ समाचार सुनकर राजा ने हाथी के रोग को पहचानने वाले चिकित्सा कुशल मंत्रियों के साथ उस स्थान पर पदार्पण किया जहां हाथी ज्वरग्रस्त होकर पड़ा था। राजा को देखते ही उसने ज्वर जनित वेदना को भूलकर संसार को आश्चर्य में डालने वाली वाणी में कहा, संपूर्ण शास्त्रों के ज्ञाता, राजनीति के समुद्र, शत्रु समुदाय को परास्त करने वाले तथा भगवान विष्णु के चरणों में अनुराग रखने वाले महाराज, इन औषधियों से क्या लेना है? वैद्यों से भी कुछ लाभ होने वाला नहीं है।
दान और तप से भी क्या सिद्ध होगा? आप कृपा करके गीता के सत्रहवें अध्याय का पाठ करने वाले किसी ब्राह्मण को बुलवाइए। हाथी के कथा अनुसार राजा ने सब कुछ वैसा ही किया। तदंतर गीता के पाठ करने वाले ब्राह्मण ने जब उत्तम जल को अभिमंत्रित करके उसके ऊपर डाला, तब दुशासन गज योनि का परित्याग करके मुक्त हो गया। राजा ने दुशासन को दिव्य विमान पर आरूढ़ एवं इंद्र के समान तेजस्वी देखकर, तुम्हारी पूर्व जन्म में जाति क्या थी, क्या स्वरूप था, कैसे आचरण थी और किस कर्म से तुम यहाँ हाथी होकर आए थे, ये सारी बातें मुझे बतलाओ। राजा के इस प्रकार पूछने पर संकट से छूटे हुए दुशासन ने विमान पर बैठे ही बैठे स्थिरता के साथ अपने पूर्व जन्म का उपयुक्त समाचार यथावत कह सुना। तत्पश्चात नरश्रेष्ठ मालवर नरेश भी गीता के सत्रहवें अध्याय का पाठ करने लगे। इससे थोड़े ही समय में उनकी मुक्ति हो गई। इस प्रकार यहाँ पर श्रीमद् भागवत गीता के सत्रहवें अध्याय का महात्मन पूरा हुआ। फ्रेंड्स, आपको यह महात्मन कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।